Subscribe कीजिए Deepu Technical चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
सो हे गाइस आज के इस वीडियो में आपको बताऊँ कैसे आप अपनी YouTube videos में टैग लगा सकते हो प्लस ये कितने तरीके के होते हैं और ये वर्क कैसे करते हैं, आज के इस वीडियो में आपको पूरा जानने को मिलेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दीपक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि टैग कितने तरीके के होते हैं। दोस्तों YouTube videos के लिए जो आप टैग यूज़ करते हैं वो तीन तरीके के होते हैं। पहला आपका शॉर्ट टैग, दूसरा आपका लॉन्ग टैग और तीसरा आप यूज़ कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते, वो आपके ऊपर डिपेंड है। मतलब कि आप जो स्पेलिंग मिस्टेक करके कोई भी किसी भी चीज़ को सर्च करता है तो उसमें ये आ जाता है मिस स्पेलिंग भी या स्पेलिंग मिस्टेक या कुछ भी बोल सकते हो इसको, अब आप अपनी मर्जी से बोल सकते हो इसका नेम। तो ये तीन तरीके के टैग होते हैं। अब टैग वर्क कैसे करते हैं ये जान लीजिए। दोस्तों, जब भी आप अपने फ़ोन में YouTube की एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो आपके सामने कई वीडियो जो हैं जिनको आपने कभी सर्च भी नहीं किया है वो वीडियोस आपके सामने शो होती हैं। मतलब ऐसी वीडियो जिनको आपने कभी सर्च लिस्ट में सर्च भी नहीं किया हो तो भी आपके सामने आ ही जाती हैं। दोस्तों, आपने कभी ना कभी तो YouTube की सर्च बार में जाके कुछ ना कुछ तो टाइप किया होगा और जो आप टाइप करते हो वो आपका टैग या फिर कीवर्ड्स कहलाता है, जिसके थ्रू आपकी वीडियो या किसी की और की वीडियो सर्च लिस्ट में आती है। अब आप जैसे ही उस वीडियो पर क्लिक करते हो या किसी वीडियो पर क्लिक करते हो जो सर्च लिस्ट में आ गई है, कोई भी वीडियो पर, जैसे आपकी होम पेज पर है, तो उस पर जैसे आप क्लिक करते हो तो आपके सामने जो वीडियो आपने क्लिक किया जिस वीडियो पर वो तो शो होती है, लेकिन उसके नीचे कई और वीडियो शो होती हैं। अब ये जान लीजिए कि वो वीडियोस ऑटोमेटिक क्यों शो होती है हमारे सामने या फ्रंट पेज पे या होम पेज पर, कहीं ना कहीं तो कोई ना कोई ऐसी वीडियो शो होती है जिनको हमने कभी सर्च भी नहीं किया हो। दोस्तों, ये टैग या कीवर्ड्स की वजह से होता है। मान लीजिए आपने फेसबुक नेम का कीवर्ड्स ले लिया और सर्च किया यूट्यूब पर, फेसबुक लिख दिया, उसके बाद आपका जो कीवर्ड्स है, आप एक बार कोई भी कीवर्ड्स यूट्यूब पर सर्च कर लोगे तो उस कीवर्ड से जुड़े हुए जितने भी टैग बन सकते हैं, उन टैग उन टैग को लगाकर जितनी वीडियोस अपलोड हुई हैं वो आपके सामने होम पेज पर आपको शो होगी, सजेस्ट की जाएगी, या फिर किसी और की वीडियो चलेगी उस वीडियो के नीचे वो वीडियोस आना शुरू हो जाएंगी। कौन सी जो चीज़ आप सर्च कर लोगे उस टॉपिक से रिलेटेड कई और ढेर सारी वीडियोस आप यूट्यूब पर अपलोड डेली होती रहती हैं, तो वो वीडियोस आना शुरू हो जाएंगी। अगर आप भी अपनी YouTube videos में टैग लगाओगे तो कहीं ना कहीं आपका जो टॉपिक है, कंटेंट है, उसी टॉपिक से रिलेटेड जुड़ी हुई है, उसी की टॉपिक की वीडियोस को या कीवर्ड्स को सर्च किया जाता हो और उसमें आपकी वीडियो सजेस्ट लिस्ट में ज़रूर जाएगी, हंड्रेड परसेंट जाएगी। जैसा कि मेरी वीडियोस कभी ना कभी होती रहती हैं और कई वीडियोस ऐसी जो जिस कैटेगरी की नहीं है उस कैटेगरी में भी चली जाती है। तो अब ये जान लीजिए कि टैग लगाए कैसे जाते हैं। तो चलिए फ़ोन की स्क्रीन पर चलते हैं।
तो दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन का यूज़ करके कर रहे हैं तो आप उसमें डेस्कटॉप साइट के लिए आप गूगल क्रोम ओपन करके उसमें डेस्कटॉप साइट ऑन करके आप यूट्यूब ओपन कर लें और वाई टी स्टूडियो में चले जाना है। और कंप्यूटर से कर रहे हैं तो पहले ही से आपका डेस्कटॉप साइट है, मतलब डेस्कटॉप है, तो आप नॉर्मली कर सकते हो। तो आप जिस वीडियो में टैग लगाना चाहते हो उसको थोड़ा चेक कर लेना और उसके बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके कुछ इस तरीके से उस वीडियो पर चले जाना है। इसके बाद आपको नीचे शो मोर का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना और यहाँ पर आपको टैग बॉक्स दिखाई दे रहा होगा, टैग लिखा हुआ है, इसके नीचे एक बॉक्स बना हुआ है, इसमें आपको टैग यानी कि कीवर्ड्स आपको ऐड करने हैं। तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा आप जो टैग यूज़ करोगे आप वो अपनी नोटबुक में रेडी करना, मतलब नोटबुक जो होती है आपके फ़ोन में एप्लीकेशन दी होती है उसमें आप टैग इकट्ठा करना या क्रिएट करना, उसके बाद यहाँ पर सेट करना। तो कभी भी किसी भी वीडियो में टैग लगाओ तो उसका टाइटल हमेशा कॉपी कर लेना। तो चलिए हम फटाफट इसका टाइटल कॉपी कर लेते हैं और नोटबुक पर चलते हैं। तो ये हमने टाइटल कॉपी कर लिया, इसके बाद जो फ़ोन में नोटबुक दी रहती है उस पर चलते हैं। तो ये रही हमारी नोटबुक और इसको हमने ये ओपन किया। तो यहाँ पर आपको जो टाइटल आपने कॉपी किया था उसको आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। आप सिंगल टाइटल बनाना है या फिर डबल टाइटल आप अपने हिसाब से देख लेना। वैसे टाइटल से याद आया, मैंने एक वीडियो अपलोड किया जिसमें बताया कि आप वीडियो अपलोड कैसे कर सकते हो सही टैग टाइटल के साथ, तो आप उसको एक बार देख जरूर लेना। अब यहाँ पर जो आपने टाइटल क्रिएट किया था या वीडियो का जो टाइटल है पहले, तो उसको टैग लिस्ट में आपको सेट करना है। तो जो टाइटल है उसके बाद आपको कॉमा लगा देना है। दोस्तों जो टैग हम लगाते हैं उनमें एंड में मतलब लास्ट में एक कॉमा लगाना ज़रूरी होता है, तभी वो टैग कहलाता है। तो जो भी आप जितना भी बड़ा टैग यूज़ करें उसमें लास्ट में कॉमा ज़रूर लगा देना। तो हमने ये टाइटल है उसको टैग में बदल दिया, मतलब कॉमा लगा दिया इनके एंड में। दोस्तों अब आपको यहाँ पर थोड़ा ध्यान देना है, जिस भी टॉपिक पर आपकी वीडियो है वो यूट्यूब पर कितने तरीके से सर्च की जा सकती, क्या टाइप करके सर्च की जा सकती है, उसको यहाँ पर आपको टाइप करना है। जैसे मान लीजिए जो हमारी वीडियो का टॉपिक है delete all post on Facebook, मतलब सभी पोस्टों को एक साथ कैसे डिलीट कर सकते हैं फेसबुक से, तो उसके लिए क्या टाइटल बनेगा, टैग बनेगा, आप अपने माइंड में सेट करना। उसके बाद आपको जो लगे, जो इजी वे में लगे कि नॉर्मल सर्च करना हो टाइप करके, तो आप वो यहाँ पर टाइप करके और कॉमा ज़रूर लगाना। और विदाउट स्पेस के, स्पेस नहीं देना है आपको, बीच में कॉमा रखना है। जितना भी आपका टैग रहेगा, जितना बड़ा लॉन्ग हो या फिर शॉर्ट हो, उसमें कॉमा ज़रूर लगाते रहना। और फ्रेंड्स आप जो टैग यूज़ करोगे वो टोटल 500 वर्ड्स के होते हैं, मतलब 500 से ज़्यादा आप नहीं यूज़ कर सकते हो, 500 लिमिट रहती है। और दोस्तों जो टाइटल है आपको, उस टाइटल को हिंदी में भी आपको टैग लिस्ट में टाइप करना है, मतलब आपको इंग्लिश के बाद हिंदी में भी आपको टाइप करना है, क्योंकि इंडिया में हिंदी में भी सर्च किया जाता है। इंडिया में ही नहीं बल्कि कई जगहों पर हिंदी में सर्च किया जाता है। तो आप अपने हिसाब से जो भी आपका टाइटल है उसको हिंदी में सेट ज़रूर करना और उससे मिलते जुलते कई टैग आपको हिंदी में भी लगाना है। दोस्तों जैसे मान लीजिए कि इंग्लिश में ये टाइटल लिखा हुआ, अगर आपको हिंदी में सर्च करना है तो हिंदी में बहुत कम लिखना पड़ता है। सिंपल सा आप इतना भी लिख सकते हो इस टाइटल के हिसाब से कि फेसबुक पोस्ट डिलीट कैसे करें, बस इतना सा। तो आप अपने हिसाब से जितने भी टैग्स बनाने हैं आपको हिंदी और इंग्लिश में, आप अपने हिसाब से सेट करना और उनके बाद आपको विदाउट स्पेस के कॉमा भी ज़रूर लगाना है। और जब आपको लगे कि आपके टैग पर्याप्त हो चुके हैं नोटबुक में तो उनको यहाँ से कॉपी करके वापस उसी टैग बॉक्स में पेस्ट करना रहेगा। तो अभी जो वीडियो आप देख रहे हैं ये मैं जस्ट गाइड करने के हिसाब से आपको बता रहा हूँ। तो चलिए फटाफट मैं अपने जितने भी टैग्स हैं उनको यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको सेट करना बता देता हूँ। दोस्तों जितने भी हमें टैग क्रिएट करने थे हमने टोटल कर लिए, उसके बाद आपको इनको कॉपी कर लेना है, सभी टैग्स को कॉपी करना है और यहाँ से बैक हो जाना है। मतलब कि जो आपने गूगल क्रोम में जो पेज ओपन कर रखा था उसी पर वापस चले जाना है, या फिर आप टैग पहले क्रिएट कर लेना, बाद में आपको ये वीडियो में जाना है आपको सेटिंग्स में। और अब यहाँ पर आपको टैग बॉक्स में इनको पूरे जितने भी टैग्स थे उनको कॉपी करके पेस्ट कर देना, मतलब आपने वहाँ से कॉपी कर लिया, अब यहाँ पर इनको पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों हमने ये पेस्ट तो कर दिया, लेकिन ये 500 वर्ड्स में से कम है। आप कम लगा सकते हो लेकिन 500 ज़्यादा नहीं लगा सकते हो। लेकिन दोस्तों आप सभी वीडियोस में पूरा पूरा 500 वर्ड यूज़ करके टैग लगाएं, क्योंकि ये जितना स्पेस मिल सके उतना कम है यूट्यूब की टैग बॉक्स में। आप कम टैग लगाकर या कम वर्ड्स के टैग लगाकर आप गलती ना करें। तो थोड़े बहुत और जो बाकी रह गए उनको हम यहाँ पर अपने मन से टाइप कर देंगे और टाइप करने के बाद कॉमा लगाना है और सेट कर देना है। तो दोस्तों जब आपके 500 वर्ड्स हो जाएं कंप्लीट, जितने भी आपको टैग लगाने हैं वो पूरे पूरे लग जाएं, उसके बाद आपको ऊपर सेव वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करोगे तो आपकी जो वीडियो है वो सेव हो जाएगी, मतलब जो आपके टैग्स वगैरह वो सेट हो जाएंगे। तो ये इसी तरीके से आप अपनी यूट्यूब वीडियोज़ में टैग लगा सकते हो। तो दोस्तों बस यही था वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और ऐसी ही हेल्पफुल वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को Subscribe करके पास ही दी बेल आइकन को ऑल पर जरूर सेट करना, क्योंकि मैं अपने YouTube चैनल पर ऐसी हेल्पफुल वीडियोस हमेशा अपलोड करते रहता हूं। तो इसके अलावा अगर आपको कोई और प्रॉब्लम है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए thank you.